Hey welcome back to our channel Mister Indian traveller. तो आज की इस वीडियो में जानेंगे Belgium जाने से पहले आपको पैसेंजर लोकेटर फॉर्म जो सबमिट करना है और कैसे सबमिट करना है, सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। तो चैनल पे नए तो चैनल को भी SCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए ट्रैवल से रिलेटेड। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। तो आप इस पेज पे कैसे पहुंच सकते हैं, या तो आप गूगल पे सर्च मार सकते हैं passenger locator form for Belgium, otherwise मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्ट लिंक से भी यहाँ पे पहुँच सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले ऊपर आप देखेंगे passenger locator form. Okay, if you are plan to travel to Belgium और return to Belgium after stay abroad you are required to, तो यहाँ पे सब सब कुछ दिया हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। ओके, नीचे तक आप यहाँ पे देख सकते हैं, if you are staying Belgium less than forty eight hour, ये सब कुछ इसमें बहुत बहुत कुछ है, आप पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। अदरवाइज मैं नीचे आपको सीधे बताता हूँ फॉर्म कैसे सबमिट करना है। अगर मैं सब कुछ बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चीज़, fill fill in a passenger locator form within six months of your schedule arrive in Belgium. Okay okay, तो मैं सीधा आपको ले जाता हूँ फॉर्म कैसे सबमिट करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे, मैं डेस्कटॉप से कर रहा हूँ, मोबाइल फ़ोन से भी इजीली कर सकते हैं। Your information, सबसे पहले आपको अपना फैमिली नेम, अपना सर नेम डाल लेना है, नेम डालना है, उसके बाद जेंडर आपने चूज़ करना है। ओके, डेट ऑफ बर्थ, अपनी nationality, are you a residence of Belgium, आप हैं तो येस कर सकते हैं, अदरवाइज नो, तो मैंने नो कर रखा है। नीचे आप देखेंगे Belgium नेशनल नंबर और एसएसएन नंबर, अगर आप रेसिडेंस है तो आपके होगा तो आप इसको डाल सकते हैं, मैंने छोड़ रखा है और ये मैंडेटरी भी नहीं है। ओके, जहाँ पे आप ऊपर एक रेड आपको दिख रहा होगा, रेड स्टार, वो सब आपको डालना है। ओके, बाकी ऑप्शनल इसको छोड़ सकते हैं। पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट नंबर डालने के बाद नीचे आप देखेंगे आपको मोबाइल नंबर डालना है आपको। ओके, किसी भी कंट्री का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, जैसे मैंने इंडिया का डाला था। उसके बाद आपको सेंड कोड करना है, आपको एक एसएमएस आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, वो सिक्स डिजिट का कोड आपने यहाँ पे डालना है। Okay, home phone and office phone ये ऑप्शनल है, डालना चाहते हो डाल सकते हैं। ओके, उसके बाद ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस आप यहाँ पे डाल लेंगे। उसके बाद कंफर्म ईमेल एड्रेस करना है। ओके, उसके बाद नीचे आप देखेंगे अराइव इन Belgium, तो आप Belgium में कब आ, आप अपनी अराइवल डेट आपने डालनी है। ओके, Belgium में Q R code of the P L F you want to modify, तो ये छोड़ देना आपने। Travelling बाय, travelling by आपने चूज़ कर लेना है, जैसे मैंने ऐसे चूज़ कर रखा है, by train, by boat, by bus. Okay, तो मैं बाई एयर कर रहा हूँ यहाँ पे। बाई एयर करने के बाद नीचे आप देखेंगे यहाँ आपको आपको फ़्लाइट नंबर डालना है अपना। ओके, फ़्लाइट नंबर, उसके बाद सीट, अपना सीट नंबर आपने डालना है। उसके बाद you belong to an exemption category, मैंने नो कर रखा है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट, ओके, लास्ट के चौदह दिनों में आप कहीं किसी कंट्री में गए थे तो उसका डालना है फोर्टीन डेज़ का, लास्ट फोर्टीन डेज़ का। मैं कहीं भी नहीं गया था तो अपनी कंट्री डाल लेता हूँ इंडिया। ओके, उसके बाद स्टेट पूछेगा, वो मैंने डाल लिया यहाँ पे। और उसके बाद आपको ये बताएगा कि आप कित, कितने से कितने टाइम पे यहाँ पे रुके थे, मैंने ऐसे ही डाल रखा है इसमें। ओके, क्योंकि ये मैंडेटरी है डालना, तो आप डाल सकते हैं ऐसे ही। अगर कहीं नहीं गए तो इंडिया का ही डाल लें आप, अगर आप कहीं गए थे किसी भी कंट्री में तो आप वहाँ का डाल लेना। ओके, नेक्स्ट आप देखेंगे residental address, I will stay in Belgium longer than forty eight hour, तो मैं रुकूंगा फोर्टी एट आवर से ज़्यादा हफ्ता, तो मैं येस कर रहा हूँ यहाँ पे। ओके, उसके नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे आपको जो Belgium पे जहाँ पे आप रुकने वाले हैं वहाँ का आपने एड्रेस एड्रेस डालना है। ओके, तो मैंने वहाँ का एड्रेस, जिप कोड और नंबर सब कुछ डाल लिया है। ओके, बॉक्स का ऑप्शन आप छोड़ सकते हैं, बाकी आपको डालना पड़ेगा mobile number, street and country, stay sorry state, zip code and city, ये सब कुछ आपको डालना पड़ेगा। नीचे आप देखेंगे अब चिल्ड्रंस अंडर ट्वेल्व, तो आपके साथ कोई बच्चा आ रहा है जो बारह साल से कम उम्र का है तो आपने यहाँ से कर लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस जितने भी आपके साथ आ रहे हैं कर सकते हैं। ओके, मेरे साथ कोई भी नहीं है तो मैं इसको छोड़ दूंगा। ओके, नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे certificate, do you have hold any of the following certificate, तो इसमें देख सकते हैं आप, पहला है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट, वो मेरे पास है। नेगेटिव टेस्ट सर्टिफिकेट, हाँ पीसीआर टेस्ट रिपोर्ट है तो मैं येस कर लेता हूँ। रिकवरी सर्टिफिकेट नहीं है क्योंकि हुआ ही नहीं था कोरोना, तो मैं छोड़ देता हूँ। आपके पास होगा तो आप कर सकते हैं। ओके, और नन ऑफ द, अगर कोई भी नहीं है तो आप इसको चूज़ कर सकते हैं, तो मैं ये चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद देखो नीचे है, ओके, इसको एक्सेप्ट कर लेना है Declaration, Declaration को। उसके बाद देखेंगे आप, तो यहाँ पे अभी सबमिट डाटा करते हैं। सबमिट करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे मेरा क्यू आर कोड जनरेट हो गया है। Okay, P D F generated, P D F sent by mail. तो जैसे कि आपको साइड पे यहाँ पे एक मेल दिख रहा होगा, मेल में आपको एक पीडीएफ फॉर्मेट में आपको एक लेटर आएगा, उसमें आपका क्यूआर कोड होगा और आपकी डिटेल्स होंगी उसमें। ओके, तो उसका प्रिंट आउट आपने अपने साथ लेके जाना है और आप स्क्रीनशॉट भी ले जा सकते हैं, और बट अपने साथ प्रिंट आउट भी लेके जाएं Belgium जाने से पहले। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो like share comment and subscribe जरूर करें। And thanks for watching, see you in next video.